नमस्कार, स्वागत है आपका News World India में। आपके साथ मैं हूं पारुल त्यागी और आप देख रहे हैं स्पेशल रिपोर्ट। किसान आंदोलन को दो महीने से ज्यादा का वक्त हो गया है और बीते दो महीने में इस आंदोलन को लेकर सोशल मीडिया पर खूब चर्चा हुई है। कई बार तो सोशल मीडिया पर किसान आंदोलन को लेकर कई सेलिब्रिटीज भी आपस में भिड़ गए, लेकिन ये किसान आंदोलन अब सिर्फ भारत में ही नहीं बल्कि विदेशों में भी चर्चा का विषय है और इसका सारा क्रेडिट जाता है पॉप सिंगर रिहाना को। जी हाँ, रिहाना के 50 शब्दों के एक ट्वीट ने सोशल मीडिया पर तहलका मचा दिया है। एक और जहां बॉलीवुड क्वीन कंगना रनौत ने रिहाना को मुंहतोड़ जवाब दिया तो मानो पूरा सोशल मीडिया जंग का अखाड़ा बन गया। तो ऐसे में रिहाना के बारे में जानना जरूरी हो जाता है। रिहाना ने पॉप म्यूजिक इंडस्ट्री में अपनी शुरुआत ही काफ़ी धमाकेदार तरीके से की। बचपन से मैडोना, बॉब मार्ले और जेनेट जैक्सन जैसे सितारों को देखकर बड़ी हुई रिहाना ने अपना पहला album music of the sun और अ गर्ल लाइक मी साल 2005 में रिकॉर्ड किए। बता दें, कैरिबियाई म्यूजिक से प्रभावित ये दोनों एल्बम बिलबोर्ड 200 चार्ट के टॉप 10 लिस्ट में शामिल हुए। लेकिन इसके बाद साल 2007 में good girl gone bad album के साथ रिहाना दुनिया भर में छा गई और आज वो world wide top trendy celebs में से एक हैं। हालांकि उनका नाता विवादों से भी रहा है। इसके साथ ही मिया खलीफा ने भी किसान आंदोलन का सपोर्ट किया है और एक ट्वीट भी किया। स्पेशल रिपोर्ट में आज के लिए बस इतना ही। देखते रहिए News World India.